क्या हिंदुस्तान में डिस्टेंस में पीएचडी होती है? क्या पीएचडी जो होती है डिस्टेंस या पार्ट टाइम या रेगुलर जो पीएचडी होती है इनमें डिफरेंस क्या है? कौन-कौन से ऐसी यूनिवस्टीज हैं जो डिस्टेंस में आपको PhD करवा सकती है दोस्तों अक्सर हमारे बहुत सारे विवर्स हम से सवाल पूछते हैं कि सब डिस्टेंस में PhD कैसे होती है डिस्टेंस में जो PhD होती है जो अडिरुशन क्या होता है कई लोग फीस पूछते हैं कि अगर डिस्टेंस में हमको PhD करनी है अपनी तो उसकी फीस क्या होगी दोस्तों क्या हिंदोस्तान में डिस्टेंस में PhD होती है क्या PhD जो होती है डिस्टेंस या पार्ट टाइम या रेगुलर जो PhD होती है इनमें डिफरेंस क्या है कौन-कौन सी ऐसी universities हैं जो distance में आपको PhD करवा सकती है ऐसी कई सारी बातों का आज जिकर करेंगे आज अपने इस वीडियो में जादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बरे रहे हैं हमारे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस यूटूब चैनल पर जिसका नाम है University India मेरा नाम है विरेंदे वर्मा जैसा आप सभी जानते हैं हम देश-विदेश की universities, colleges, उनके courses को explore and review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाते हैं दोस्तों हमने कई सारी वीडियोज बनाई है PhD पर कि PhD की fees क्या होती है या PhD गाइड कैसे अलॉट होता है और भी कई सारी बाते किस तरह से research work का आप अपना करते हैं बट लगाता है जो सवाल बहुत जादा पूछा जाता है students दोरा कि sir part time और distance PhD में difference क्या है क्या हम किसी भी distance university से PhD कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपके एक सवाल का जवाब देना चाहूंगा जो doubt बहुत सारे scholars बहुत सारे students के दिल में है जो PhD में admission लेना चाहते हैं कि sir हम distance में PhD कहा से करें कौन सी ऐसी private university है जो distance में PhD करवाती है मैं आपको बता दू कि distance में PhD नहीं होती है मतलब कि private universities कोई भी ऐसी नहीं है जो आपको distance में PhD करवा सके ऐसा time to time हमेशा UGC के भी काफी सारे notifications आते रहते हैं आप उन notifications को भी देखेंगे तो भी आसानी समझ पाएंगे बट आप उन notifications की copy चाहते हो या gadget चाहते हो उसका जो release करता है हमेशा UGC वो भी हम आपको provide करवा देंगे अगली अपने upcoming videos में पर मैं आपको बता दूँ डिस्टेंस में PhD नहीं होती है कोई आपको बोलता है कि मैं डिस्टेंस में PhD करवा दूँगा नहीं होगी डिस्टेंस की PhD का मतलब क्या है मतलब की जो course work होता है जो six month की classes आपकी चलती है जो classes उन सबी को आप महापे wave of कर सकते हो मतलब की classes लगाने की जरूरत नहीं होती है course work करने की जरूरत ही नहीं है अगर आप distance का कोई ऐसा प्रावधान होता है तो जो अकसर आप लोग पूछते हो जातर जो government employees है या कहीं पर working है किसी भी job में है तो वो लोग चाते हैं कि distance में हम PhD कर ले बट ऐसा कोई प्रावधान फिलहाल तो नहीं है और आप कर नहीं पाओगे किसी भी private university से distance में PhD पर दोस्तों क्या होता है distance और part time PhD में difference उसके बारे में हमने पहले भी एक वीडियो बनाई थी और फिर से हम एक record के साथ मतलब UGC के एडलाइन क्या बोलती है उस record के साथ में हम एक वीडियो बनाएंग जिसमें आपको बताएंगे कि distance और part time PhD में difference क्या है बट मैं आपको बता दू फिर से कि distance में कोई भी private university आपको PhD नहीं कराएगी बट distance में तो बिल्कुल नहीं है इस किसी भी तरह की गलत फेमी में आप नहीं रहना कि आप distance में PhD कर रहे हो PhD को लेकर क्या fees होती है कौन से अच्छी university है कोई भी किसी भी तरह के सवाल आपके दिल में है कोई भी doubts create होते है तो आप हमें comment box में ज़रूर बताएं हम उसका reply ज़रूर करेंगे और कोई भी आप information चाते है PhD को related आप में WhatsApp भी कर सकते हैं दियेगे number पर दोस्तो मैं उमीद करता हूँ आज जो मैंने बताए distance PhD के बारे में आपको समझ आया होगा और आपने जाना होगा PhD के बारे में दोस्तों अच्छा लगा हमारे वीडियो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले और जादे जादे हमारे वीडियो को अपने दोस्तों परिजन परिवार में शेयर करें जो भी को PhD के बारे में कोई भी information चाता है हमारे वीडियो के साथ बढ़े रहने के लिए